शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिमार के लिए लिए। अबे वो अच्छी मैं मेरा इंटिंग में हो एक उफिस में नो तो आप अपने ने को दिए ने को ने चारू है ने कि आपने जो देखा तो आपने सच मान लिया ना अपने जानने की कोशिश भी नहीं कि वहां पे असल में आखर हुआ कि आखरे था साह तुम भी पता नहीं किस मिट्टी की बनी हो जिस पहन के लिए तुमने अपनी जान दाओ पे लगा थी उसने तुमें शुक्रिया तक नहीं बोई गा अभाई मुझे इस बात से कोई शिकायत नहीं है कि की एर्थी ने मुझे कुछ नहीं कहा यह परिशानी पूरे परिवार की थी और अब जब सब खुश है तो तो मेरी संतुष्टी भी इसी में है तुमें मेरी बातों का भी बुरा नहीं लगता यह ना मतलब है कि कुछ तीनों से मने तुमारे सा इतनी बत्तमी जी से बात की मैं जानती हूँ कि आप यह सब कुछ बेवज़ा नहीं कर रहे हैं तुमें मेरा मतलब है कि क्या बात है अब अकर मैंने कोई गल्ती कर दिये तो मुझे बताईये न मैं आपके सवालों के उल्जनों को सुल्जाना चाहती हूँ मेरे मन में कुछ सवाल अशा था और मैं उन सारे सवालों का जवाब देना चाहती हूँ आज नहीं कल जब सब मंदिर से ले जाएंगे तब तब हम बात करेंगे खास बात के लिए खास महौल चाहिए होता है कल में दिल खुल के सारी बाते करेंगे तुमारे साथ ठीक है मैं कल का इंतजार करूगे कल सब ठीक हो जाएगा हाँ अभे मैं भी यही चाहती हूँ कि हमारे बीच सब ठीक रहे करेंगे बात करेंगे तो मेरे प्लान का क्या इतनी मुश्किल्स और शक्का बीच डाला इन दोने के बीच नहीं मेरे रहते हैं इनकी यह दूरियां कभी कभ नहीं हो सकती है हलो हेलो वरुन जी हमेन बहुत अच्छा काम मिला है मौडलिंग का उसमें एक लाख रुपे मिलेंगे और उस ब्यूटी ब्रांड के साथ हम जुड जाएंगे ब्यूटी ब्रांड गर्टी यह सब वरुन जी पहले आप हमारी पूरी बास सुने बहुत अच्छा काम है, और उस ब्रैंड की ना मैं अखेली मॉडल रहूंगी, इतना नाम होगा हमारा, हमारा सुंदर सा चेहरा हर जगा छप जाएगा एक बाह मैंना कर दिया ना खिरती, अब ध्यान सर शुलो, ऐसी कोई बेवकूफी तुम नहीं करोगी, सबजी? पर क्यों नहीं करें हम? वरुझी अपर विना वजय बताए और बिना हमारी पूरी बास सुने वे वह, वरुझी ने भून कैसे करें हम चंपी कुछ करना चाहते हैं, सब हमें सिर्फ ना ही कहते हैं, जैसे हमारी जंदीकी पे न, हमारा कोई हकी नहीं है माडम, खल की फोटो शूट की पुरी तयारी हो गई है, एड्रेस और टाइम हम आपको भेज रहे हैं, हापका इंतिदार रहेगा कैसे जाए हम, वरुन जी ने तो मना कर दिया, कुछ ना कुछ तो करना होगा खल शृदा से साफसाफ सारी बाते ही कल लोंगा, हमारे बेच कुछ तनाव नहीं रहना चाहिए फिर सब ठीक हो जाएगा इतनी नादको पत्तर कुछ भेंगे रहे हैं जानता हूँ घर में मुश्किल हो रही होगी तो मेरा फोन तो उठालो एक बार, एक बार मुझसे बात करो, कर मुझसे मिलने आजाओ, मैं इंतिजार करोगा मेरा फोन तो उठा लो इब एक बात करो करो मुझसे मिलने आजो मैं इंतिजार करूंगा हलो अभे वो अच्छी मैं मीटिंग में हो ना ओफिस में सब लोग साथ में बैठे हैं तो मैं अपको थोड़ी देर में पाल करो कि अधिसाने में लोगी कि अधिसे में लोगे काल में लोग जगाए लोग य घचासर कुछझ लोगी पाल करो में इंट करो अभे लोग झाल झाल कर झाल कि क्या हुआ है झाल क्या हुआ है अबैmind तुमhें इतना ब चेंड पहली बार देख रहे है तुमसे क्या मतलब है मुझा केना चोड़ दो यार तुम्हारी हर चिंता का हमसे मतलब है अब क्योंकि इतने सालों से हम ही तो रह रह रहे ना तुम्हारे परिवार के साथ तो तुम्हारी परिशानी और तुम्हारे परिवार की परिशानी भी तो हमारी परिशानी है ना नहीं देख पाते हैं तुम्हें मैंसे? कोई दूरत नहीं है मैं अपनी परशानी कोच सुलजा सकता हूं ठीक है, मत बताओ पर हम जानते हैं कि तुम अपनी शादी से खुश नहीं है क्योंकि तुम्हारी बीवी ना हर रोज एक नही परशानी जो ले आती है Sonia क्यों यह जरूरी है क्या? जब तक मैं तुम्हारी बेज़ती ना करो तब तक तुम मुझा अखिला नहीं चोड़ोगी ठीक है, हम जा रहे हैं पर पर पहले तुम अपने कम्रे में जाओ हाँ ठीक है, जा रहे है तुम मुझे खुद से कितना भी दूर कर लो आप है मैं शद्धा और तुम्हारी बीच दूरियां इतनी बढ़ाद होगी कि तुम खुद शद्धा को इस खर से पहार निकाल कि से खोगे वरना मेरा नाम सो लिया नहीं जिसका जवाब तुम्हें शद्धा से कभी नहीं मिलेगा कल देखते हैं कि इस घर में उस चिट्धी से कौन सा नया रंग के लेगा कि अुम्हें युम्हें आजया गुम्हें नहीं जानता हूँ घर में मुश्किल हो रही होगी लेकिन मेरा फोन तो उठा लो एक बार एक बार मुझसे बात तो कर लो कल मुझसे मिलने आ जाओ मैं मैं इंतजार करूँगा तुम्हारा ये चिट्टी आपर किसने डाली अबे ये चिट्टी आपर किसने डाली कौन है ये मुझे क्या बता तुम्ही फोन आ रहे हूँ कैसी बाते कर रहे हैं आप बहला मुझे कोई फोन क्यों करेगा और मुझे तो कोई फोन आया भी नहीं है लीजी मेरा फोन आप खुदी देख लीजे ये चिट्थी यहाँ पर किसने डाली होगा कोई शद्धा जी मम्मी जी मैं बस अभी मम्मी जी से मिलकर आती हूँ अजी वे याँ अगर शद्धा को इस चिट्थी के वारें पता हो तो तो मुझसे तुम जो अगर बुछती यहाँ इस सवाल है कि खतम ही नहीं हो देए मुझे किसी भी किमोद पे शाम तक इस किससे को खतम करना ही होगा आज शाम को नहीं आज मैं कुनाल से नहीं मिल सकतीков क्योंकि उससे मिलना मतलब अपने पjąपर खुझब गुलाडी मारना होगा और श्रद्दा भावीने चल equipment मुझे उससे मिलने के लिए मना किया है कि अगर मैं कुनार से मिली तो घर में हमारे बारे में सब को सच बता देंगी तुझे पता है कल तो उन्होंने मुझे मुझे कुनार से फोन पर बात कर तो यह पकड़ लिया होता बाल-बाल बची मैं आर्थी तू ना बहुत जादा सोच रही है और शद्धा को समालने के लिए मैं हूँ ना तू जा और बस अराम से मिल कुनार से यार सोनिया मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है आर्थी तू देख यही वक्त है यह सब करने का ठीक है तू तू जा अराम से उसे खरिदारी करवा तभी तो पता लगेगा ना कि तेरा अमीर बॉइफ्रेंड कितना प्यार ने उचावर करता तेरे उपर एक सेकेंड रूख मैं बताती हो कि तू क्या पहन के जाएगी गुराल से मिल में यह रही है मुझे ना सच में बहुत डर लग रहा है अगर श्रद्धा भाबी ने इस पार हमें साथ में पकड़ लिया ना तो मैं नहीं बचूंगी तू इतनी टेंचिन क्यों ले रही है अब यह मौका नहीं मिलने वाला क्योंकि आज सारे घर वाले मंदे जा रहे है शाम को तो तू जल्दी से अपना कॉलेज खतम कर और उसके बाद पांच बचे मिलने कुनाल को तो ना सच में मुझे मेरे परिवार वालों से भी जादा अच्छे से समझती है क्या है मैंना कु यह बगवान यह कमरा तो जैसे खंडर बन गया है अरे श्रता कहा हो जल्दी आओ बाई आई ममी जी इतना तूल ए बगवान यह जाले तो देखो क्या हालत हो गई इस कमरे की बाई इतने दिनों से कोई आया नहीं तो सफाई भी नहीं हुई है देख रही हो तुम क्या हालत आप फिक्र मत कीजे ममी जी मैं अभी साफ कर देती हूँ है यह भगवाल तुम ना बाहर के सामों को छोड़ो और जड़ा धर की कामों में तेहां दिया करो अरे तुमारे समाज सेवा के चक्कर में घर में कच्राय कठा हो रहा है अरे ऐसे में कैसे पधारेंगी लक्षमी जी हां बताओ और वैसे भी हमने अनुझ जी से कह दिया है कि नए साल में इस घर की सफाई तुम ही करोगी तो एक काम करो आज शाम से श्री गनेश करो वो भी इसी कम्रे से ठीक है २मी जी आज शाम से हां तो और क्या अच्छा मतलब तुम्हारा कैलेंडर इत्ना बरा हुआ है कि छोज का अहिसाब लेने के लिए हमें तुम्हारी अनुमत ही लेनी पड़ेगी नहीं ममी जी में इस मतलब नहीं ता इस एचम कर लोगी और नए साल के याने से पहले पहले आपको सारे कमरे साफ मिल जाएंगे हम ठीक है और शद्दा हम समझ सकते हैं किर्ती को लेकर जो भी फर्ज है तुम्हारे बड़ी वेहन के लेकिन एक बात में पूल ला कि तुम इस गहर की बहुँ और अभे की पतनी हो और तुम ना यहां रहती हो नीचे नहीं कहीं वहां के रिष्टे सुल जाते सुल जाते यहां के रिष्टे ना उलज जाएं उलज गेम आपके साथ इस रिष्टे में आपकी बीवी बनके अपनी मर्जी से बिना आपसे पूछे हम कुछ नहीं कर सकते एक फोटो शूट कराने का मन है हमारा, लेकिन आप नहीं चाहते, इसलिए हम नहीं कर सकते, बिना किसी वज़े के. लेकिन गर्वन जी, आपको क्या लगता है? आप हमें रोकेंगे, तो हमारे सारे राष्टे बंद हो जाएंगे. आप हमें अभी तद जानते नहीं हैं. नहना भाबी, नहना भाबी, आप यहां आराम से बैठ कर पूजा की थाल सजा रही हैं, और वहां पूरे कानपुर में पता नहीं हमारा घर कौन से तरीके से सज रहा है? रे तू क्या हुआ, क्या भूल रही हैं? आप भूलने को बचा क्या है, अब भाबी, लीजिए, अब भाबी, अपनी आप पत्टी बानने से रहा पूरा कानपुर अंधा नहीं हो जाएगा, और यह लड़की भी कमाल है, उसे जरा भी शर्म नहीं है, उसे पता है के हर रोज उसकी वज़े से कोई ना को इस घर में कानड होता है, लेकिन मजाल है, के सरासी उसमें शर्म हो नहीं, हर रोज उसको करना होता है, नया कानड है, किर्टी से ना, पश्चात आपकी उमीदों में पहले ही नहीं थी, किन अब ये सब, जी, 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 भाबी, देखे, लोग नहीं वोटों देखकर क्या-क्या लिख रहे, देखे, पढ़कर सुनाते हम आपको, तुम इतनी स सुन्दर हो, कभी आओ हवेली पर, उसन है सुहाना, आपकी इश्क में होना है, दिवानाची, रितू, अब सबसे पहले नहीं टॉक टॉक बंद कीजे, किर्टी को तो हम सबढलेंगे, अच्छा, अपरून को फोन कर ली है, अच्छा, कीजे, अब हम भी देखते, कि उसकी बड़ी बहन अपनी ये बिगडल चुटकी को ना, कैसे बचाती है, अच्छादा, सोनिया, मुझे ओफिस के लिएना बहुत देर हो रही है, मैं तुमसे शाम को आकल बात करती हूँ, अच्छा, मुझे लगता है कि तुम्हे ये बताना ही ठीक रहेगा, क्यों, क्या हो गया आरती के लक्षन मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहे है, तुम खुदी देख लो उसने क्या लिखा है, आज शाम पांच बजे मिलते हैं हमेशा जहां मिलते थे, अरे वो तो शाम पांच बजे अपनी दोस सारीका से मिलने जा रही है, तो इसमें क्या गलत है, शदा वही तो म अब तुम खुदी सुन लो स्पीकर पे की आरती की दोस्त शारीका है या कोई और बुलो मेरी जान, मिल रहे हैं हैं शाम को, अलो आरती अब हावी मेरी फ्रेंड है ना सारीका, उसी का फोन था, उसे मुझ से नोस चाहिए थे तो बस इसी लिए देख रहे हूँ, वह कैसे तुमसे और घरवालों से जूट बोल रही है, मैं उसे आज आखर बात करती हूँ बोले, ऐसा क्या ज़रूरी बात करना थे कि आप लोगो यहां आ बड़ा, बाभी की आखे शर्म से जुक कई है, तो वह गुस्से में नहीं बोल पाएगी, तो हम बताते हैं, बताते नहीं है, तुम्होरी कड़ते दिखाते हैं अरी, यह क्या हो गया, इसका पड़ना कहां चला गया, हम क्यों नहीं देख पा रहे, क्या हुआ बोल जी, हमे ना आपसे यही उमीद थी, कि आप हमारा वीडियो दिन भर देख देख के, हमारी बुराया सब के पास करती हैं, इसलिए हमने ना आपको ब्लॉक कर दिया, क्या आप सब को हमारे खिलाब भड़काती हैं ना, तो यह मौका हमने आपसे छील लिया, देख रहे, बाबी, इसके बेशर भी आप इसको नहीं छोड़े, रितू, अब शान्त हो रहे, कीरती, आप अपनी हरकते खुद भी देख समझ पाती हैं या नहीं, इतनी बेहुदा हरकत अब कैसे कर सकती हैं, अब सिफ कानपोरी नहीं, पोरी दुनिया देख रहे हैं कि तृपाथी खांदान के बहु ने कैसी-कैसी फोटो डाली हैं, हम दुनिया के पहली बहु नहीं जो ऐसी तस्वीरे डाल रहे हैं, और हमें बता था, कि आप लोग ना रोकातों की करेंगे, इसलिए ना भुआ जी, हम घर छोड़कर यहां एते वरुन जी के साथ, ताकिम खुशी सजी पाइपर नहीं, हमारे घर के मामलों में आप लोगों को अपनी तांग डालनी ही डालनी है, बिल्कुल चुप, आपको वरुन ने मना किया था या नहीं यह सब करने से, जूट त लेकिन उसके बाद भी आप कोई कसर नहीं छोड़ती हर रोज एक नया तमाशा करने के लिए, और आप हमको शांती से, हलो, हाँ, हम आ रहे हैं, ने, ने, वो अचानक से एक बेकार सा अणंगा आ गया था हमारे घर पे, पर आप सब ठीक हमारे पे, अब देखें, हमेना बह यह हमारे बेटे का घर है, और यहां से जाने के लिए, वो खुद भी हमें कभी नहीं कह सकते तो जब तक आपके बेटे यहां नहीं है, इस घर के फैसले हम लेते, उस पे हमारा हक है, तो अभी आप दोनों यहां से निकलिए आ आने दीजे वरों को, अब आपका फैसना बही करेंगे थिए तब तक हमारे घर की चौकहट पे, आप लोग आने के तकलीफ मत करिएगा और ना हम पे हुकम चलाने के चलिए, चलिए, चलिए री चलिए जपानी, चलिए अरी है और यह और मैंनी काल रही है कि अभी बात करने का कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि वो अभी दस जूट और बोले लिए हो फो ये फोन तुम्हारे पास है मैं कबसे अपने कमरे में ढून रही हूँ एक कोना चान के ना थक गई मैं फोन दो मेरा हाँ वो तुम्हारा और हमारा फोन एक जैसा लगता है तो शायद गलती से उठा लिया होगा अब मैं जा रही हूँ कॉलिज वन्हा लेट हो जाओंग कैसा समाला सोनिया और मुझे मंदी जाने के क्या सुरत है और तुम्हे तो पता है आज मैं वैसे भी अब मै तो एक्स्रा ऋपली जा रहे हूँ परे एक्स्रा लेज प्रिए क्स्रा अलमा सा तो आज क्लास छोड़ देना, मेरी बहुत इंपोरेंट एक्स्टा क्लास है, तो मैं नहीं छोड़ सकती हूँ, तुम्हें पता तो है, मैं लेट हो जाओंगी, मैं जा रहे हूँ अब, देख रहे हो ना, अब तो वो मेरी भी नहीं सुनती है, मैं कैसे समझाँ उसको की वो गल्ती कर रही है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है, शद्धा की कहीं उसके साथ कुछ गलत नहीं हो जाए, मुझे लगता है तुम्हें ही उसके ओपर नजर रखनी पड़ेगी, त तुम खुच जाके उस लड़के से बात करो ना, शद्धा, मैं निकल रहा हूँ, तुम भी वप्पर आज आना, देर मत करना, मुझे भी कुछ काम है तो मैं वो कर लेती हूँ, हे मातरानी, अब क्या करोँ? अब है के साथ देर हो गए, तु कहीं बात मा बिगड़ जाए, और डर इस बात का है कि अगर आर्ती को नहीं रोका तो, तु कुछ बढ़ा ना बिगड़ जाए, अब आप ही बताएए, क्या करों, कैसे इन दोनों को समालों? तुम जैसे लड़के लड़कियों से क्या मॉडलिंग का काम करवाते हो, यह मैं अच्छी से जानती हूँ, आपके ओपर यह धंकी उनकी ना, सूत नहीं गड़ती है, इस बात को अब थोड़ा प्यार से भी बोल सकती हैं, अरे मुझे, क्या महारा जब खुद की बीस अंद तुमारे यह जो बीवी है ना, पीछे पड़ी होई है मेरे झाल